नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग और एक बार फिर से स्वागत आपका आपके अपने YouTube channel Jaivik Vatika में। और आज का वीडियो हमारा बहुत ख़ास है। आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कुछ ऐसे महंगे पौधे जो आप अपने घर पर पत्तियों से ग्रो कर सकते हैं और आसानी से ग्रो भी हो जाते हैं। ये जो मार्केट में इनकी कॉस्ट होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर हमें ये जानकारी मिल जाए कि इन पौधों को हम पत्तियों से कैसे ग्रो कर सकते हैं तो हम आसानी से एक पौधे से हज़ारों पौधे अपने यहाँ बना सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो कहीं से अपने आसपास से या किसी नर्सरी से एक पत्ती लाकर भी पौधा बना सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली जो वीडियोस रहेंगी उनके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और ये मैं दिखा रहा हूँ आपको सुंदर सुंदर से फूल। ये देखिए, ये कोलन कोई बोलते हैं इसको, क्लैंचो भी, और ये हाइब्रिड वाली वैरायटी है। इसमें एक देसी भी आती है और एक हाइब्रिड भी होती है। तो ये हाइब्रिड वाली वैरायटी मैंने ली हुई है। ये थोड़ी सी महंगी मिलती है मार्केट में और ये यहाँ से नहीं हमारे जो रुड़की है हमारे आसपास नहीं ग्रो किया जाता है, ये पुणे वगैरह से आता है ऐसे ही, और यहाँ पर केवल सेल किया जाता है। तो हम बात कर रहे थे कि ऐसे कौन-कौन से पौधे हैं जो हम पत्तियों से ग्रो कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले तो आपको दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए, ये मैंने कुछ पौधे ग्रो किए हुए हैं और आप देख भी रहे होंगे रिज़ल्ट मेरा। पहले देखिए आप, ये देखिए, ये पौधा बनने वाला है। इधर एक पौधा पत्ती से ही बन गया है। इधर मैंने एक पौधा मैं बना चुका हूँ, दूसरे पौधे में आप रूट्स देख सकते हैं ये कितनी आई हुई हैं। और इधर और भी कुछ पौधे हैं। ये देखिए, मैं एक लीव्स नर्सरी से लेके आया था। ये लक्ष्मी कमल है और लक्ष्मी कमल का पौधा ये बनने वाला है अभी। तो ये देखिए, ये मेरे कुछ रिज़ल्ट हैं जो मैंने ग्रो किए हुए हैं। एक लीव्स मैंने अभी कुछ दिन पहले ही रखी थी, इसमें अभी नहीं निकला है पौधा। इसमें थोड़ा टाइम लगता है, पंद्रह से बीस दिन भी लग सकते हैं, एक महीना तक भी लग सकता है पौधा बनने में। तो थोड़ा धैर्य रखना होता है। और एक ये मैं कैक्टस लेके आया था, उसका मैं प्लांट बनाऊंगा। कैक्टस भी ऐसे ही बन जाता है लीफ से ही। तो ये मेरे पौधे हैं जो मैंने अभी तक ग्रो किए हैं। एक ये देखिए, ये भी मैंने लीफ से ही ग्रो किया हुआ था। और ये देखिए, ये प-, वो पत्ती थी जिससे ये पौधा बना हुआ है। तो ये पत्ती पूरी सूख गई है, अब ये पौधा बनने लगा है और कुछ ही दिनों में इसका बड़ा प्लांट बन जाएगा। अब इधर मेरे ये पूरा बंच देखिए, ये टोकरी, ये पूरे एक ही पौधा था मेरे पास जब मैं लाया था इसको, और मैंने ये काफ़ी दूर से मंगाया था और मेरे पास केवल एक ही पौधा बचा हुआ है। अब इस पूरे जितने भी मैंने आठ दस पौधे मंगाए थे, एक पौधा ये बचा हुआ है और एक पौधा और बचा हुआ है, वो ये है। ये मैंने बेंगलोर से बाई किए थे जब मैं वीडियोज़ नहीं बनाता था काफ़ी, मतलब ये लगभग तीन एक साल पुरानी बात है। मैंने वहाँ से ये काफ़ी महंगे में, मेरे ध्यान आ रहा है कि शायद मैंने दो दो सौ रुपये में ये पौधे बाई किए थे वहाँ से। और एक वेबसाइट है सेकुलेंट फैक्ट्री के नाम से, उससे मैंने ये बाई किए थे। कुछ पौधे मेरे चल गए थे, लेकिन चलने के बाद फिर वो सरवाइव नहीं कर पाए और मैं उनको बचा नहीं पाया। लेकिन ये एक ऐसा पौधा था जो बच गया और इसमें से अपने आप ही नए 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 पौधे निकलते रहते हैं। इसकी जो लीव्स है वो इसमें टूट के गिर जाती है तो उसमें एक पौधा तैयार हो जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए एक पौधा और इसमें ऐसे ही टूट कर गिरा हुआ है और उसकी लीव से वो पौधा बनने लगा है। ये देखिए, ये आप देख रहे होंगे, इससे ये पौधा तैयार होने लगा है तो और मुझे एक पौधा और मिल जाएगा। तो इस तरह से मैं इस पौधे को यहाँ पर रख देता हूँ। कुछ इस तरह से आपको रख देना है और हल्की सी इसमें पास में थोड़ा सा ये कर देना है, तो इससे आपको पौधा मिल जाएगा। तो ये पूरा प्रोसीजर होता है कि आपने क्या किया कि एक पत्ती ली ऐसे, यहाँ से जैसे एक जो हार्ड वाली पत्ती होती है जो लास्ट नीचे से निकलती है, उस पत्ती को आपने लेना है और इस तरह से आपने ये खाली रेत में भी अगर आप इसको रख देंगे, बस रखने के बाद आपने इसने टच नहीं करना है लगभग एक महीने तक। और फिर इस तरह से ही आपके जैसे ये ये रखी हुई थी हमने, इसमें से पौधा बनने लगा है, जैसे ये रखी हुई थी इसमें से पौधा बनने लगा है, ये है। तो इस तरह से आपने एक लीव्स को ही रख देना है और आपका पौधा तैयार हो जाएगा। ये सेकुलेंट्स पहले बहुत महंगे आते थे, दो दो सौ तीन तीन सौ रुपये के आते हैं। हालांकि अभी मार्केट में इतने महंगे नहीं हैं, आपको पचास रुपये में भी सेकुलेंट्स का पौधा मिल सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर आप फ्री में पौधा बना पाए तो फिर पचास रुपये ही खर्च करने की क्या ज़रूरत है। तो ये जितने भी सेकुलेंट्स आप देख रहे हैं ये अलग-अलग वैरायटी के हैं हमारे पास।
जैसे मैंने बताया एक लक्ष्मी कमल है, एक ये और है, बाकी कई सारी वैरायटी हैं। जैसे हमारे पास कलेंचो की दो वैरायटी है, एक ये और पौधा है मेरे पास, इसको मदर ऑफ थाउजेंड बोलते हैं। ये भी लीफ से प्रोपोगेट होता है और अगर इसकी पत्ती आप लगा लेंगे तो पत्ती से आसानी से ये पौधा बन जाएगा। और आप देख भी रहे होंगे नीचे कितने सारे इसके ये पौधे बने हुए हैं। एक और पौधा है, ये भी मदर ऑफ थाउजेंड ही है, तो ये काफ़ी बड़ा हो गया है। ये काफ़ी अच्छा लगता है। अभी फ़िलहाल इसकी जो पत्तियां हैं वो उनके कलर थोड़े से बिगड़े हुए हैं क्योंकि मैं इनकी केयर नहीं कर पा रहा हूँ और इस तरह से ही बाहर पड़े रहते हैं। वैसे बहुत खूबसूरत लगता है पौधा। बाकी हम बात कर रहे थे पत्तियों से पौधे बनाने की, तो इसमें ये पौधा भी मेरा पत्ती से ही मैंने बनाया हुआ है और ये क्रोटोन का पौधा है। क्रोटोन भी आसानी से अगर आप उसकी लीव्स लगाएंगे तो उससे आपका पौधा बन जाएगा। उसमें दो तीन तरीके रहते हैं, एक तो आप मिट्टी में लगाएंगे और एक फिर रहता है कि पानी में अगर आप ग्रो करेंगे तो उससे आ जाएगी रूट्स। तो पानी में ग्रो करके रूट्स आ जाती हैं, उसमें थोड़ी केयर ज़्यादा रखनी रहती है। मिट्टी में भी आ जाती हैं, तो मिट्टी और पानी दोनों तरह से आप नया पौधा बना सकते हैं क्रोटोन का। इसके बाद अगर बात करें हम, ये देखिए ये एक और पौधा है मेरे पास, इसका मुझे नाम नहीं पता है। ये भी अगर आप चाहें तो लीफ से प्रोपोगेट कर सकते हैं और ये भी सेकुलेंट्स वैरायटी में ही आता है। ये मैं एक बार घूमने गया था एक जगह, तो वहाँ से मैं इसको लेकर आया था और ये पहाड़ से मैं लाया था इसको। बड़ा सुंदर लगता है, देखिए आप देख भी रहा होगा आपको कितना सुंदर लग रहा है ये। तो ये भी आप लीफ से प्रोपोगेट कर सकते हैं और मैं करते रहता हूँ, मुझे इतनी आवश्यकता नहीं पड़ती। अब जितने मेरे पास वैरायटीज़ हैं सारी आसानी से ग्रो हो जाती हैं। बाकी अगर आप चाहें तो ये देखिए ये मनी प्लांट है, मनी प्लांट को भी आप एक लीफ से पत्ती से ग्रो कर सकते हैं और ये आसानी से ग्रो भी हो जाती है। हालांकि ये टहनी से भी ग्रो हो सकती है, अगर आप इसकी एक कटिंग लगा देंगे तो उससे भी आपका पौधा बन जाएगा। और साथ में ही ये देखिए ये स्नेक प्लांट है। स्नेक प्लांट भी अगर आप इसकी लीव्स को कट करके लगा देंगे तो इसकी लीव्स से भी आपका पौधा तैयार हो जाता है। इस पर एक अलग वीडियो मेरी बनाई भी थी मैंने, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो यही सारे पौधे हैं। एक पौधा और है, जैसे ये रबर का प्लांट है। रबर प्लांट भी आप आसानी से एक पत्ती से ग्रो कर सकते हैं। इसमें थोड़ा टाइम लगता है, लगभग एक से डेढ़ महीने का ग्रो होने में, लेकिन ये ग्रो हो जाता है।
तो ये सारी जानकारी थी आज की वीडियो में कि कौन-कौन से पौधे हैं जो पत्तियों से आप ग्रो कर सकते हैं और आसानी से एक नया पौधा बना सकते हैं। तो आप भी ऐसे ही बना सकते हैं। जितने सेकुलेंट्स वैरायटी होती है वो सारे लीफ से आसानी से प्रोपोगेट हो जाते हैं। तो इस तरह से आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और आगे ऐसी ही वीडियो आती रहेंगी चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।